परमेश्वर के लोगों, chamatkar church tv में आपका स्वागत है। मैं आपको एक सूचना देना चाह रहा हूं कि चमत्कार चर्च में सात दिन के लिए उपवास प्रार्थना रखी गई है और विशेष बात यह है कि इसमें प्रेयर वॉक भी रखा गया है। तीस जनवरी से लेकर पांच फरवरी तक सात दिन के लिए ये प्रेयर वॉक है, फास्टिंग प्रेयर है, उपवास प्रार्थना है। इसमें हम ऐसा कर रहे हैं कि जैसे यरीहो की दीवारों को गिराने के लिए परमेश्वर ने कहा था कि उसके छह दिन एक एक चक्कर लगाना चारों ओर, और सातवें दिन सात चक्कर लगाना और फिर जय जयकार करना, और उन्होंने विजय हासिल की। ऐसे ही हम लोग ऐसा कर रहे हैं कि जो लोग मोहल्ले में कर सकते हैं वो अपने मोहल्ले के रोजाना एक राउंड लगाएंगे, एक चक्कर लगाएंगे और अपने मन में प्रार्थना करते जाएंगे। मुंह से बोलेंगे नहीं, ऊंची आवाज में नहीं बोलेंगे, मन में प्रार्थना करते करते एक राउंड लगाएंगे। जय आप जो हमारे जो गांव में हैं, गांव के लोग जो हैं वो गांव के चारों ओर एक राउंड लगाएंगे। हाँ, इसमें यह है कि परमेश्वर ने कहा था ये तुम में योद्धा हैं, उन्हें राउंड लगाने के लिए बोलो, एक चक्कर लगाने के लिए बोलना। <clears throat> हम लोग भी ऐसे लोगों को सिलेक्ट कर रहे हैं जो प्रार्थना योद्धा हैं, <clears throat> जो प्रार्थना योद्धा हैं। तो जो प्रार्थना योद्धा हैं वो क्या करेंगे, चाहे मोहल्ला है, चाहे गांव है, चाहे शहर है, चाहे जिला है ना, नगर है, तो क्या करेंगे, पहले दिन उपवास है जब, तो उस दिन अपने एरिया जो गांव है, शहर है, चाहे नगर है, चाहे मोहल्ला है, तो उस एरिया में एक राउंड लगाएंगे प्रार्थना करते हुए, आंखें खुली रखकर प्रार्थना करते हुए एक चक्कर लगाएंगे। आप आ, आ, पैदल जा सकते हैं, अगर एरिया बड़ा है तो साइकिल पे जा सकते हैं, और एरिया बड़ा है तो आप आ, बाइक पे जा सकते हैं, और बड़ा एरिया तो आप कार से भी जा सकते हैं। तो वो अपने मन में प्रार्थना करनी है, लोगों को दिखाना नहीं है। अपने मन में प्रार्थना करते करते एक चक्कर लगाना है। जैसे सोमवार को शुरू होगा तो एक चक्कर लगाकर आपका उपवास प्रार्थना है, फिर दूसरे दिन फिर एक राउंड लगाना है, तीसरे दिन फिर एक राउंड लगाना है, इसको तोड़ना नहीं है बीच में। चौथे दिन फिर राउंड लगाना है, पांचवें दिन, छठे दिन एक फिर राउंड लगाना है, और सातवां दिन जो है संडे का दिन है, और उस एतवार के दिन सात बार राउंड लगाना है, सात बार राउंड लगाना है। लेकिन उसमें ऐसा करना है कि जब आप राउंड लगाएंगे, हम लोग जैसे कर रहे हैं, तो उसमें हम लोग सातवें दिन फिर सात चक्कर लगाकर हम लोग चर्च में आएंगे, यहां चमत्कार चर्च में। उस दिन यरूशलेम में प्रार्थना होगी, बंदगी होगी। शेवई जो है यरूशलेम है श्री गंगानगर में, वहां पर सातवें दिन वहां पर बंदगी होगी। तो फिर आ, उस दिन वहां आकर इकट्ठे होकर हम लोग जय जयकार करेंगे, परमेश्वर की जय जयकार करेंगे। तो सात दिन उपवास, प्रार्थना और प्रेयर वॉक रहेगा। हाँ, जो हम लोग चर्च में भी, जो चमत्कार चर्च गली नंबर तीन गुरु नानक बस्ती श्री गंगानगर के अंदर है, जो शहर के अंदर चर्च है, ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक रोजाना प्रार्थना होगी, सोमवार से लेकर शनिवार तक। आ, आप लोग जो भी आना चाहें उसमें आ सकते हैं। आ, लेकिन मेनली जो है संडे की जो है वो बड़ी ग्राउंड में, जहां जो दो किले के अंदर परमेश्वर का बन रहा है यरूशलेम, तो वहां पर प्रार्थना होगी। उस दिन सब हम लोग जय जयकार करेंगे। देखिए, यरीहो की दीवारों को गिराने के लिए ये उपवास और प्रार्थना है। आपके मोहल्ले में, आपके गांव में, आपके नगर में, आपके शहर में, आपके जिले में ना परमेश्वर शांति दे, इसके लिए आपको प्रार्थना करनी है। परमेश्वर उन लोगों को खुशहाली दे जो वहां रहते हैं। परमेश्वर उन लोगों के जीवन से दुष्टात्मा का प्रभाव खत्म करे। परमेश्वर उनके जीवन से अंधकार की ताकतों को दूर करे। परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह जी उनके जीवन से नशे की आत्मा को दूर करे, लड़ाई झगड़े की आत्मा को दूर करे, गरीबी की आत्माओं को दूर करे। परमेश्वर उन्हें ब्लेस करे, वो नाश होने से बचाए जाएं, वो आशीषित पाएं और परमेश्वर की उपासना करने वाले बन जाएं। तो इस प्रकार के इस आशय से कि शैतान की ताकतें जो हैं, दुष्ट आत्मा की ताकतें हैं, शैतान का मतलब अबलीस है ना, अबलीस की ताकतें जो हैं, दुष्ट आत्मा की जो ताकतें हैं, उन्हें गिराया जाए। जो लोग बंधन में हैं, दुष्ट आत्मा के बंधन में हैं, उन्हें तोड़ा जा सके, इसके लिए प्रेयर वॉक साथ में कर रहे हैं। तो आपसे भी मैं ये कहना चाह रहा हूं, आप जितने भी चर्च हैं, जितने भी परमेश्वर के दास हैं, बड़े-बड़े आप परमेश्वर के प्रार्थना योद्धा हैं, आप भी अपने एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं। अपने एरिया में, चाहे आप किसी भी राज्य में हैं, किसी भी देश में हैं, तो आप यूपी से हैं, दिल्ली से हैं, बिहार से हैं, पंजाब से हैं, कहीं से भी हैं, हम सब मिलकर उस दिन ऐसा कर सकते हैं। तीस जनवरी से पाँच फरवरी तक उपवास, प्रार्थना और प्रेयर वॉक है। तो आप एरिया जो अगर आप परमेश्वर के दास हैं, परमेश्वर के चुने हुए हैं, तो आप अपनी कलीसिया के अंदर भी कुछ लोगों को तैयार कर सकते हैं कि आप जो उस गांव के लोग हैं ना, क्योंकि इसमें अगर वो बोलकर प्रार्थना करेगा तो लोग भी इतराज करेंगे, भी ये क्या कर रहा है, चुपके से जाना है और राउंड लगाना है, यानी कि प्रार्थना करनी है उनकी शांति के लिए, उनकी खुशहाली के लिए, उनकी उनकी उन्नति के लिए कि वो परमेश्वर से मेल करें।
दुष्ट आत्मा का प्रभाव उनके जीवनों से खत्म हो, वो ब्लेस हो जाएं, आशीषित हो जाएं। तो ये इस आशय से हम लोगों ने ये जो निर्णय लिया है यरीहो की दीवारों को गिराने के लिए। तो आप भी हमारे साथ सहयोगी बन सकते हैं। परमेश्वर आपको बहुत बहुत आशीष दे। आमीन।